सो गाइज आपने Close Range में अपना हिप फायर को भी अच्छा कर लिया, आपने अपनी एक्यूरेसी को भी अच्छा कर लिया और साथ में आपने अपनी मूवमेंट को भी अच्छा कर लिया। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जो आ जाता है best sensitivity for close range, जो कि आ जाती है अपनी कैमरा सेंसिटिविटी, अपनी एडीएस सेंसिटिविटी और अपनी जायरो सेंसिटिविटी, जो कि जायरो प्लेयर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और नॉन जायरो प्लेयर्स के लिए अपनी कैमरा सेंसिटिविटी और एडीएस वाली सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो गाइज आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सेंसिटिविटी कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Close Range में और आपकी सेंसिटिविटी आपको कैसे फाइंड आउट करनी है और उसको कैसे आपने मास्टर करना है। सो गाइस वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। So guys without wasting any time let's get started.
Cut her off, it was painless. Show me fake love, it was shameless. I should've known that we would never make it.
So guys close range के लिए तीन सेंसिटिविटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें सबसे पहले आ जाती है हमारी कैमरा सेंसिटिविटी और सेकंड नंबर पे आ जाती है हमारी एडीएस सेंसिटिविटी और थर्ड नंबर पे आ जाती है हमारी जायरो सेंसिटिविटी। और अब आप लोगों के मन में डाउट आएगा कि एडीएस सेंसिटिविटी यहाँ पे क्या रोल प्ले कर रही है। सो गाइस यहाँ पे एडीएस सेंसिटिविटी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको लगता होगा ये सिर्फ स्कोप ऑन करते वक्त यूज़ होती है या फिर ऐसा, लेकिन ये हिप फायर में भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है इसकी। इसके बिना आपका Close Range कुछ भी नहीं है। सो इसकी सेंसिटिविटी को भी आपको सेट करना पड़ेगा। और अब मैं आपको बताऊँगा कि कितनी सेंसिटिविटी आपके लिए अच्छी है और ज़्यादा रखने की क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, या फिर कम रखने के एडवांटेजेस क्या हैं और डिसएडवांटेजेस क्या हैं। सो गाइस सबसे पहली सेंसिटिविटी आ जाती है हमारी कैमरा सेंसिटिविटी और इसमें दो तरह की सेंसिटिविटी होती है। एक होती है हमारी थर्ड पर्सन जो कि हमारे टीपीपी प्लेयर्स के लिए यूज़ होती है और जो हमारी फर्स्ट पर्सन होती है वो एफपीपी होती है और जो एफपीपी प्लेयर्स के लिए यूज़ होती है। सो गाइस इसमें क्या होता है, जब हम खेल रहे हैं गेम, हम लेफ्ट राइट मुड़ रहे हैं विदाउट बुलेट फायरिंग किए या कुछ किया, हम लेफ्ट राइट जो मुड़ रहे हैं वहाँ पर जो सेंसिटिविटी अप्लाई होती है वो हमारी कैमरा सेंसिटिविटी होती है। और अगर बात करें कि मैंने क्या रखी है सेंसिटिविटी, जब मैं एंड्रॉयड में खेलता था मैंने 120 रखी थी और जब मैं अब आईओएस में शिफ्ट कर चुका हूँ मैंने 100 रखी है। और पहले मैंने कम रख के भी चेक किया और ज़्यादा रख के भी चेक किया है। ज़्यादा रखने से मेरी एक्यूरेसी ख़राब हो गई थी बिकॉज फ़ोन काफ़ी ज़्यादा लेफ्ट राइट मुड़ रहा था, और जब कम रखी थी तो चोक हो रहा था, बिल्कुल बंदा मुड़ ही नहीं रहा था। सो मैंने यहाँ पे इसको मीडियम रख के ट्राई किया और मेरे लिए ये अच्छे से सेंसिटिविटी वर्क करने लग गई। सो गाइस जो हमारी नेक्स्ट सेंसिटिविटी आ जाती है वो आ जाती है हमारी ADS sensitivity. So guys without firing जब हम लेफ्ट या राइट मुड़ते हैं तो वहाँ पे जो हमारी सेंसिटिविटी अप्लाई होती है वो हमारी कैमरा सेंसिटिविटी होती है। लेकिन जब हम फायरिंग करते वक्त लेफ्ट या फिर राइट मुड़ते हैं तो वहाँ पर जो सेंसिटिविटी अप्लाई होती है वो हमारी होती है एडीएस वाली सेंसिटिविटी। और इन दोनों सेंसिटिविटीज़ को सेम रखना, बिकॉज अगर आप इसको डिफरेंट कर लोगे तो आपको दो मसल मेमोरी डेवलप करनी पड़ेंगी और आपको बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा। सो गाइज मैच करके रखना ताकि आप एक ही मसल मेमोरी पे आप दोनों सेंसिटिविटीज से यूज टू हो जाओ और आप उसको मास्टर कर लो। सो गाइज अब आ जाती है हमारी जायरो की सेंसिटिविटी जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम सबको पता है कि Close Range में जितनी भी ट्रेसिंग है और हिप फायर वाली फाइट है उसमें जो सारा हम crosshair placement, crosshair tracing, जो सब हेडशॉट कनेक्ट करते हैं वो हम अपनी जायरो को यूज़ करके करते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप सबको बता देता हूँ कि गाइज अगर आप बिगनर हो, आप सीख रहे हो, अभी आपने जायरो को अच्छी तरह से मास्टर नहीं किया है तो इसको 300 रखो, बिकॉज ये रियल टाइम सेंसिटिविटी है। इसको यूज़ करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि जायरो कैसे वर्क करता है, कैसे चीज़ें वर्क करती है, कैसे अपनी मसल मेमोरी डेवलप करनी है।
देन उसके बाद आप लोग 400 Sensitivity पे जा सकते हो। मैं अभी भी खुद भी नहीं गया हूँ 400 Sensitivity पे बिकॉज़ मुझे अभी कंफर्टेबल है, अपना Close Range अच्छा है मेरे लिए, अभी मैं उसको चेंज नहीं करना चाहता। बट फ्यूचर में मैं उसको ट्राई करूँगा और मे बी 400 पे जाके क्या पता ज़्यादा अच्छा हो जाए Close Range और ट्रेसिंग में ज़्यादा अच्छा रहे मेरे लिए। लेकिन आप अभी 300 पे ट्राई करो, इसको ज़्यादा करना है तो बाद में कर लेना जब आपकी मसल मेमोरी ग्रो हो जाएगी। आपको बेसिकली पता चल जाएगा कि आपका जायरो कैसे वर्क करता है फ़ोन का और आपको कितना फ़ोन कितनी मतलब पोजीशन में मोड़ना पड़ेगा तब जाके आपका फ़ोन उतना मुड़ेगा। सो गाइस 300 से ट्राई करो, उसके बाद जाके आप अपनी Sensitivity को चेंज कर सकते हो 400 में या फिर 3 मतलब 50 या कितना भी रख सकते हो, वो आपके आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो गाइस स्टार्टिंग में 300 पे रखो और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपने 400 रखी है या फिर अभी भी आप 300 की Sensitivity यूज़ कर रहे हो फ्री लुक वाली। सो गाइज अब आप लोग बोलोगे कि आपकी एक वीडियो के बोलने से क्या हम सारी सेंसिटिविटीज़ को चेंज कर रहे हैं, आपकी एक वीडियो से हम इतने साल से जो ट्रेनिंग करते आ रहे हैं, इतने टाइम से जो गेम खेल रहे हैं, इतनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो वो सारा कुछ हम चेंज कर दें क्या, सारी सेंसिटिविटीज़ को चेंज कर दें? सो गाइज सिंपल सा आंसर है नो, बिकॉज यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि सेंसिटिविटीज़ को अपने लिए फाइंड आउट खुद करना पड़ता है। यहाँ पे ऐसा कोई कोड नहीं है, कोई ऐसी Sensitivity नहीं है कि जो मैं आपको बताऊं और आपका Close Range एकदम बीस्ट हो जाए, आपके हेडशॉट्स कनेक्ट हो जाए, आपका लेज़र स्प्रे जाना शुरू कर दे। सो गाइस मैं यहाँ पे जो सिंपल सा पॉइंट क्लियर करने की आपको कोशिश कर रहा हूँ वो ये है कि आपको Sensitivity कैसे फाइंड आउट करनी है, ज़्यादा Sensitivity रखने के क्या नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं, और कम Sensitivity रखने के क्या मतलब नुकसान है और फ़ायदा है, और कौन सी Sensitivity कहाँ पे अप्लाई होती है। और यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूँ कि आपने अगर एक Sensitivity अप्लाई कर ली अपने लिए, उस पर खेलना आपने सीख लिया, आपका Close Range अच्छा है, आपको मसल मेमोरी अच्छे से डेवलप हो गई है, ठीक है, तो उस जो Sensitivity है ना उसको मास्टर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसके लिए अपनी जो मसल मेमोरी आपने डेवलप किया उसको बार बार चेंज करके ख़राब मत करो, बिकॉज ना तो आप यहाँ के रहोगे और ना ही वहाँ के रहोगे। बोलते हैं ना कि भाई आप ना यहाँ के रहोगे ना वहाँ के रहोगे अगर आप दो चीज़ों को अप्लाई करोगे। सो गाइज़ यहाँ पे भी सिंपल सा पॉइंट ये है कि अगर आपने कोई Sensitivity को अप्लाई कर लिया है और आपको लगता है कि आपने उसको मास्टर कर लिया, आप उस Sensitivity की वजह से चोक नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो उस Sensitivity को कभी भी चेंज मत करो। दैट्स वाई मैं अपनी जायरो की Sensitivity Close Range की चेंज नहीं कर रहा हूँ, बिकॉज मुझे अभी वो मेरे लिए परफेक्ट है और मैं बहुत ज़्यादा अच्छे से Close Range में परफॉर्म कर रहा हूँ। लेकिन अगर आपको लगे कि आप किसी वजह से चोक कर रहे हो, जैसे कि मैंने अपनी कैमरा की Sensitivity अपनी 300 रख दी थी स्टार्टिंग में, तो मेरा फ़ोन बहुत ज़्यादा लेफ्ट राइट मुड़ना शुरू हो गया था, उसकी वजह से मेरी एक्यूरेसी ख़राब हो गई थी। तो मैंने उसकी Sensitivity को फाइंड आउट किया, थोड़ा सा कम किया, फिर थोड़ा सा ज़्यादा किया, तब जाके मुझे मेरी एक Sensitivity अच्छे से मिल गई। देन मैं उसको अप्लाई करके अभी तक खेल रहा हूँ और अभी भी टी वन में खेल रहा हूँ, अच्छे से Close Range में भी खेल रहा हूँ, Mid Range में भी खेल रहा हूँ। सो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अपने लिए एक Sensitivity को फाइंड आउट करो और उस Sensitivity को मास्टर करो। ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसको मास्टर करो गाइज। ऐसा कोई कोड नहीं है जो मैं आपको बताऊं और लेज़र स्प्रे आपके जाने शुरू हो जाए, आपकी बुलेट कनेक्ट हो जाए, जैसे कि मैंने पहले बोला। सो गाइज आपको Sensitivity मास्टर करनी पड़ेगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बिकॉज सब्सक्राइब करने से आपको मेरी वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आपके होम पेज पे मिल जाएंगी। सो गाइज मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and peace out.